Good morning students, today I am going to start first lesson how the camel goat his hump from supplementary reader. So students listen it very carefully. I will explain complete story of this chapter in Hindi. इसमें कैसे जानवर के बारे में बताया गया है जो बहुत ही आलसी था, ना तो कोई काम करता था, ना ही कुछ बोलता था, बस हम्फ कहता रहता था. वो आज हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे कि वो किस तरह का जानवर था, उसके साथ क्या हुआ, कौन सा वो जानवर था, ठीक है? स्टार्टिंग में ये वर्ड बनाई था और एनिमल्स ओनली हुमन बिंग्स के लिए काम करते थे. एक कैमल था, जो कि एक सुंसान डैजर्ट में रहता था. क्योंकि वे काम नहीं करना चाता था, वे लकड़ी की तहनिया, कांटे, जाडियां खाता था. जब भी कोई परसन उसे बात करता, तो वे सिरफ हूं कहता. मंडे वाले दिन, उसे टाइम अपनी बैक के उपर एक काठी रखे, एक घोड़ा उसके पास आया, और उसने कहा, कैमलो कैमल, बाहर आजा, और हम सब की तरह तेज चाल चल. तो इससे कैमल बोलता हाम्फ, और घोड़ा चला गया, और हिमन बीन को जाकर बता दिया, फिर डोग उसके पास अपने मूँ में डंडी लेकर गया, और कहा, कैमल, अरे कैमल, आओ, हमारी तरह लकड़ियां उठाओ, तो इससे उसने कहा, हाम्फ, और डोग भी, वहाँ से चला जाता है, और हिमन बीन को बता दिता है, तब कैमल के पास एक बैल अपनी गर्दन पर योक लटकाए हुए गया, और कहा, कैमल ओ कैमल, आजा, हमारी तरह, हल चला, तो उठ ने कहा, हम्फ, और बैल ने भी जाकर हिमन बीन को बता दिया, डे के एंड होने तक हिमन ने होर्स, डॉग, बैल को एक साथ भुलाया, और कहा, एक तीनों एनिमल्स, मुझे बहुत दुख है, लेकिन डेजर्ट में रहने वाली हम्फ नाम की चीज है, जो वो काम नहीं करती, वरना अब तक यहां होती, इसलिए मैं उसे अकेला चोड़ हूँ, और अब इस बात से, जब उन्होंने ये बात उसकी सुनी, तो वो तिनों गुस्से हो जाते हैं, क्यों गुस्से हो जाते हैं, जब वो ये बोलता है, कि मैं अकेला शोड़ रहा हूँ, और अब तुमें जो है कमी पूरी करने के लिए दुगना समय काम करना इस बात से, वो तिनों नराज हो जाते हैं, उन्हें गुस्सा आता है, और उन्होंने डैजर्ट के किनारे एक पंचायद बुलाई, और उंट वहाँ पर जुगाली करता हुआ आ गया, और उन पर हसा, तब उसने कहा हम्फ और फिर चला गया, तब वहाँ पर बादलों में जूनता हुआ, डैजर्ट का इंचार्ज आ गया, गोडे ने कहा, सभी डैजर्ट के जिन क्या किसी के लिए आलसी होना ठीक है, जिन बोला नहीं, फिर होर्स ने कहा तो ठीक है, तुमारे डैजर्ट के बीच एक लंबी गर्दन और लंबी लैक्स वाली एक एनिमल है, और उ सिती बजाते हुए बोला ची वे मेरा उंट है क्या कहता है ठीक है तो जिन उसे बोलता है वो क्या बोलता है तो इससे बैल ने कहा वे कहता है हम्फ और हल नहीं चलाता जिन कहता है ठीक है तुम वेट करो अगर तुम थोड़ा सा वेट करोगे थोड़ा टाइम मुझे दोगे तब मैं उसे एक पल में सुधार दूँगा जिन ने अपने आपको धूल से बने एक लंबे कोट में लबेट लिया और मुरुस्थल के पास चला गया और देखा कि कैमल अपनी परशाई पानी के पूल में देख रहा था वे कहता है कि मेरे दोस्त ये मैं क्या सुन रहा हूँ कि तुम कोई काम नहीं करते जिन अपनी ठोड़ी अपने हाथ में लेकर बैठ गया जिन ने कहा तुमें अपने आलसे के कारण तुमने मंडे से अब तक तीनों के लिए एक्स्ट्रा काम छोड़ी है उट ने कहा हम्फ जिन ने कहा अगर मैं तुमारी जगा होता तो ये मैं वर्ड फिर से नहीं बोलता जिन ने ये बात कही कि मैं चलता हूँ तुम काम करो तो फिर उट जो है वो दुबारा हम्फ करता है बट जैसे ही उसने ऐसा कहा उसने अपनी पीठ देखी जिस पर एक जिस पर वे हमेशा प्राउड फिल करता था वहाँ एक बड़े साइज में कूबड जो था उसके बैक के उपर वो फूल ने लगया उसकी बैक फूलनी स्टार्ट हो जाती है जिनने कहा ये तुमारा ही कूबड है तुमने खुद काम ना करके इसको लाकर रख दिया है आज थर्सडे है और तुमने मंडे से कोई काम नहीं किया अब तुम काम करने जा रहे हो फिर कैमल ने कहा कि जब मेरे पीट पर ये कूबड है तो मैं काम कैसे कर सकता हूँ इसका भी परपस है क्योंकि तुमने तीन दिन से कोई काम नहीं किया तुम अब बिना खाए तीन दिन तक काम कर सकोगे तुमने अब कूबड पर डिपेंड रहना पड़ेगा तो इससे वो क्या बात बोलता है जिनुसे कि तुमें तीन दिन तक अपने इस कूबड पर डिपेंड रहना पड़ेगा ये कभी न कहना कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया अब डैजर्ट से बाहर आकर उन तीनों से अच्छा बिहेव करो और कैमल तीनों के साथ मिलने के लिए गया और उस दिन से आज तक उसके कूबड लगा हुआ है हम इसे कूबड कहते हैं ताकि उसकी फिलिंग्स हाट ना हो बट अभी तक उसने थ्री डेज के लिए जो उसकी जो कमी थी उसको उसने पूरा नहीं किया है जो उसने वर्ड को बिगनिंग में गवाए थी और उसने अभी भी अच्छा बिहेव करना नहीं सीखा है तो स्टूडेंट्स ये थी जो आज स्टोरी तो ये पूरी एक्स्प्लानेशन थी हिंदी में तो मैं होप करती हूँ कि आज ये स्टोरी आपको अच्छी तरह से समझ आ गई है थैंक यू स्टूडेंट्स